नमस्कार विद्यार्थियों आज मैं एना योज की ओर से आप सभी विद्यार्थियों को उच्चतर माध्यमिक सिक्षा के सभी विद्यार्थियों को परियोजना लेखन के विशय में कुछ ऐसे बिंदू बताऊंगी जिनका अनुकरन करके जिनका अनुपालन करके आप उसका लेखन बहुत आसानी से कर सकेंगे प्यारे विद्यार्थियों, आपके हिंदी विषय में एक पाठ है परियोजना लेखन, आज उसी पर हम चर्चा करेंगे विद्यार्थियों, आप लोग परियोजना लेखन नाम सुनते ही डर जाते हैं आपको लगता है शायद ये बड़ा जटल, रूखा और गंभीर सा विषय है जिस पर काम करना आपके लिए काफी कठिन होगा पर मैं आपको ये बात बता दूँ ये आश्वासन दे दूँ कि ये पाठ देखने में जितना कठिन लग रहा है जब आप पढ़ेंगे इसके बारे में जानेंगे और विचार करेंगे तो आपको लगेगा कि अरे ये तो मैं खेली-खेल में कर सकता हूँ तो आईए हम पहले ये जानें कि परियोजना है क्या तभी उसके लेखन के विशे में विचार होगा परियोजना शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है परी और योजना परी उपसर्ग है योजना मूव शब्द है योजना का आप जानते हैं किसी भी काम को विचार पूर्वक करना पहले से ही उसके बारे में एक कल्पना एक संकल्पना बना लेना कि हम इस काम को इस इस तरह से करेंगे वो योजना है हमारी जो हम भविश्य के लिए बनाते हैं किसी काम को सही तरीके से करने के लिए अपने मन में जो संकलपनाएं, विचार, धारनाएं हम बनाते हैं वो योजना है और परी का तातपर्य है पूरी तरह से यानि ऐसी योजना, ऐसा विचार जो अपने में परिपूर्ण है, संपूर्ण है परियोजना का तात्पर यह हुआ एक ऐसी योजना एक ऐसा विचार जो पूरी तरह से जिस पर विचार किया गया और ये पाया गया कि अगर इस पर हम इस तरह से काम करें तो हम अपने लक्ष को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं तो परियोजना लेखन का तात्पर यह हुआ किसी समस्या किसी विचार करना कि उस समस्या को पूरी तरह से निप्टाया जा सके तो परियोजना लेखन का तात्पर यह हुआ विचार पूर्वक किया गया काम आईए परियोजना लेखन के विशे में जानने से पूरू हम ये जाने कि इस परियोजना के लिए काम कैसे करते हैं, ये वास्तव में है क्या आपने देखा होगा कि बड़े बड़े शहरों में मेट्रो बिचाई गई है, मेट्रो लाइन बिचाई गई है, ये मेट्रो लाइन जब बिचाई जाती है, बनाई जाती है, तो उससे पहले सरकार इन पर एक योजना बनाती है, परियोजना, अंग्रेजी में परियोजना को project कहते हैं project का मतलब है किसी चीज़ को प्रकाश में लाना या प्रकाश्चित करना तो metro project में उन्होंने पहले विचार किया नारना बनाई कि ये किन किन रास्तों से होकर जाएगी फिर वहां की जमीने कैसे ली जाएंगी उन पर कैसे पट्रिये विचेंगी उन पर engineering का कैसे काम किया जाएगा कितना पैसा उस पर खर्च होगा कौन-कौन सी सरकार है राज्य सरकार केंद्रिये सरकार उसमें अनुदान देंगी उससे कितनी आय होगी कितने यात्रियों को उससे लाब होगा फिर इनको बनाने में कितना समय लगेगा तो ये सब योजना उसको शुरू करने से पहले बनाई गई तो इस प्रकार से जो योजनाएं बनाई जाती हैं उनको परियोजना या अंग्रेजी में प्रोजेक्ट कहते हैं और इनके हर एक बिंदू पर पहले विचार कर लिया जाता है और उस विचार को करने के बाद उनको कारे रूप दिया जाता है तो जो भी परियोजना लेखन हम करते हैं आपने देखा होगा सबको पर जगे जगे है पोस्टर लगे रहते हैं कि सरकार इन समस्याओं से निबटने के लिए ये परियोजनाएं चला रही है तो ऐसी ही परियोजनाएं आप विद्यार्थियों को भी अपने पाठे क्रम से संबंधित पाठों के लिए दी जाती है और केवल पाठों के लिए नहीं आपके जो पाठों के अतरिक्त पाठ के अंतरगत जो विभिन ज्यान आपको द सारी सामाजिक समस्याओं को लेकर हो तो उन पर आपको जो परियोजना कार्य दिया जाता है हमें उस पर विचार करना है तो परियोजना लेखन इन ही सब चीजों पर किया जाता है परियोजनाएं अनेक प्रकार की होती है पर मुख्य रूप से दो होती है एक होती है समस्या प प्रदान क्या है कि जैसे पेजल की समस्या है, ट्रैफिक की समस्या है, पार्किंग की समस्या है, दहेज प्रथा की समस्या है, बहुत सारी समस्या हैं समाज में रहती हैं, प्रदूशन की समस्या है, तो इन समस्याओं पर जब समय बद्धरूप से सरकार पूरी तरह से विचा करती है और एक संगठन बनाकर उनको ये कारे सौंप देती है कि आप इस पर परियोजना बनाएं जब परियोजना पूरी तरह से बन जाती है तब उसको कारे रूप में परिनित किया जाता है तो ये आपकी है समस्या प्रधान परियोजना दूसरी प्रकार की परियोजनाएं जो आप विद्धियारतियों से संबन्देत होती हैं, वो सेक्षिक परियोजनाय होती हैं. आप जो पुस्तक पढ़ रहे हैं, उचितर माधियं पुस्तक पर जो आपकी हिंदी की पुस्तक है, उसमें अनेक पाठ है, उन में से कोई भी पाठ मान लीज़े, आपने लिया उस पर परियोजना बनाने के लिए लिए. जैसे कबीर का ही पाठ है, तो आपने उसमें से कबीर के कुछ दोह का संकलन किया, अपनी पुस्तक के अलावा भी आपने अन्य पुस्तकों से, जहां कबीर के साहिते से उसके अन्य दोहों का भी संकलन किया या आपने अन्य कबीर के समय के अन्य कभियों के उन्हीं विश्यों से संबंदी दोहों का भी संकलन किया फिर तुलमात्मक रूप से आपने देखा कि कबीर जो कहना चाह रहे हैं या आने कभी जो कह रहे हैं उनमें क्या समानता है? क्या आनता है? फिर कबीर ने जो कुछ कहा है, क्या वो आज भी प्रासंगिक है? कबीर ने जो कहा कबीर आप जानते हैं, ये स्वयम तो पढ़े लिखे नहीं थे, पर फिर्दय से, बुद्धी से बहुत सिक्षित थे, उन्होंने जो भी बात की है, वो अनुभव जन्या है, उन्होंने जो कुछ देखा, चारो ओर, जो उन्होंने महसूस किया, जो उनके अपने जीवन पर बीदा, उसे उन्होंने दोहूं का स्वरूप दिया, तो हम उन दोहूं में जो विचारधारब्यक्त की गई है, जब उसकी तुलना करते हैं, आज के समय से, प्राचीन काल से, उनके वक्त से, तो हम पाते हैं कि जो बाते कबीर ने, सेकड़ों साल पहले कही थी, वो आज भी उतनी ही सही हैं, और समाज में वो बुराईया आज भी हम देखते हैं, तो परियोजना कार्य जब आप बनाएंगे, तो आप पहले दोहूं का संकलन करेंगे, अने कवियों के तुलनात्मक दोहे लेंगे, फिर उनके विशे में अपने विचार देंगे, यानि जब हम परियोजना बना रहे हैं, तो अनेक तत्थियों को हमें अपने सामने रखना पड़ेगा, और इसके फश्चात हमने देखा, कि उसकी प्रासंगिक्ता क्या है, क्या उनके द्वारा व्यक्त किये गए विचार आज भी सही हैं, किस रूप में हैं, आज हम देखते हैं धर्म के नाम पर समाज में कितने जगड़े होते हैं, तो कबीर ने इसकी चेतावनी बहुत पहले ही दे दी थी, कि अगर इस संकीन विचार धारा से हम बाहर नहीं निकले, तो ये हमारे लिए एक जगड़े का विशह हो सकता है, तो कबीर की विचार धारा समाज के लिए कितनी उपादेई है, और जो बात वो सैंक्रो साल पहले देख सके थे, वो आज के समय के अनुसार भी सत्यसिद्ध हो रहे है, तो जब आप कबीर पर परियोजनाएं बनाएंगे, तो आप इन सब बातों का जिक्र करेंगे, इन सब बातों पर इन सब तक्थियों पर आपको ध्यान देना होगा, इसके साथ अन्य विद्वानों ने कभीर के विशय में क्या कहा है, आप क्या आनुभव करते हैं, उनकी भाशा, उनकी शैली आपको कैसी लगती है, वो आपके लिए कितनी उपयोगी है, वो आपको क्या प्रिणा देते हैं, आप किस प्रकार से अपना अपनी परियोजना को तयार करेंगे, कितने सुन्दर तरीके से उसे प्रस्तुती देंगे, इन सब बातों पर पूरी तरह विचार करके आप अपने पाठ के आधार पर एक परियोजना तयार करेंगे, तो परियोजना कार्य में व्यापकता होती है, आप ये समझेए परियोजना इसी प्रकार भिन् तो छिलका छीला खेला आपने खा लिया, सेब लिया आपने धोया और खा लिया, लेकिन अगर आपको अनार खाना है, तो आपको उसे छीलना पड़ेगा, उसके दाने निकालने के लिए अंदर से भी उसको छील कर फिर वो खाने योगे बने गा, और अने जैसे तरबूज तो पहले आप उसके बड़े टुकडे करते हैं फिर उस बड़े के छोटी टुकडे करते हैं तो परियोजना भी इसी प्रकार है कि जो आपका मुख्य विशह है आप उसको छोटे-चोटे खंडों में बाठते हैं और प्रते खंड पर विचार करते हुए आगे आप बढ़ते यानि परियोजना का काम चरण बद्ध तरीके से किया जाता है तो परियोजना अपने में एक विशिश प्रकार का लेखन है जो अन्य सामाने लेखन से थोड़ा भिन्न है और इसमें तथ्यों की प्रधानता होती है भावनाओं के लिए कम स्थान होता है साहिर्तिक जो हमारी गतिविदियां है या परियोजना हैं उनमें भावनाओं का स्थान तो है पर मुखे طور से हमें उसके कारणों पर विचार करना अब जैसे आपके यहां पार्ट है कुटच मा लीजे कुटच पर ही हमें परियोजना बनानी हो तो पहले हम देखेंगे कि कुटच क्या है कहा है उसके बारे में लेखक ने क्यूं सोचा है किस तरह से वो हमें प्रभावित करता है क्या उसका वर्णन हमारे जीवन के लिए उपयोगी है वो किस तरह से हमारे लिए प्रेरत हो सकता है उसकी इस्तिती किस तरह हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेर ना देती है जैसे हजारी प्रसाजी ने बताया कि कुटज जो है शिवालिक की पहाड़ियों मिलता बड़े रूखे सुखे जंगलों में पैदा होता है और किस प्रकार बिना जलके भी जमीन से बहुत गहराई से पानी खीज लेता है और फिर वो फूलों से लद जाता है तो हमारे जीवन में भी बहुत कथिनाईया हैं उनके बीच में भी हमें सारी कथिनाईयों पर विजय पाते हुए आगे बढ़ना है खुद को प्रसन्न रखना है और दूसरों को भी प्रसन्नता देनी है तो जब हम किसी भी पार्ट के विशय में पूरी तरह से विचार करते हैं क्या है, कब है, क्यूं है, कैसा है और उसके क्या-क्या प्रभाव समाज पर पढ़ते हैं वो किस तरह मानव जीवन को उपा दे बनाता है, कैसे प्रेड़ना देता है तो जब इतने सांगो-पांग तरीके से हम किसी भी विशय पर विचार करते हैं तो वो विशय हमारे लिए परियोजना लेखन का विशय बन जाता है अब बहुत सारी चीजे हैं जैसे अब हम किसी समस्य प्रधान विशय पर ही विचार करते हैं पानी, एक प्राकृतिक प्राकृतिक श्रोथ है वो ऐसा नहीं है कि उसे हम बना सकते हैं वो एश्र ने हमें प्रधान किया है और उसकी एक सीमा है देखने में तो ऐसा लगता है कि धर्ती जल से परिपूर्ण है पर उसमें से 90 प्रतिशत जल ऐसा है जो पीने के यूग ये नहीं केवल 10 प्रतिशत से लगातार बढ़ती हुई जनसंख्या को अपना काम चलाना है तो उपकते एक देश में यहां तक की राजधानी दिल्ली में भी आप देखते हैं पेजल की कितनी समस्या है वाली जे पेजल की समस्या पर हमें परियोजना बनानी है तो आप पहले देखेंगे कि पे जल कितना है, एक विक्ति को पीने के लिए कितने पानी की आवश्चकता है, मोटे तोर पर ऐसा खहते हैं कि एक विक्ति को एक दिन में 7 लीतर पानी की जरूरत होती है, अपकी सभी जरूरतों को पूरा करने के लिए, लेकिन जो उपलब्ध ह है वो बहुत कम है क्यों ऐसा क्या हो गया ये जो प्राकृतिक जलसरोत था ये धीरे-धीरे कम पढ़ता चला गया बहुत सारे कारण क्या हुआ कि जन संख्या का दबाव लगा तार बढ़ रहा है हमारे जो जल स्रोथ हैं वो उतने ही हैं जितने पहले थे और उस पर जन संख्या का दबाव पहले से कई गुना बढ़ गया जब हम आजाद हुए 33 करोड थे और अब हमारी जन संख्या सवा आ रहा है तो ऐसे मैं आप सोच सकते हैं कि एक एक आदमी के हिस्से में ओ जल कितना कम आ रहा है फिर हमने क्या किया पे ये जल का सही प्रयोग नहीं करते बर्बादी करते हैं जल फिर सूखा पड़ जाता है प्रदूशन लगातार बढ़ रहा है फिर जो जमीन में जल संचित जल है वो बहुत अधिक हीच लेने से बहुत अधिक उसका उप्योग करने से उसमें भी धीरे-धीरे कमी आने लगी है आपको पता होगा आखबारों में छपता भी रहता है कि पंजाब में जब ट्यूवेल लगे तो खेती के लिए सिचाई के लिए बहुत अधिक सुविधा हो गई पर धीरे-धीरे अब ऐसान भव किया जा रहा है कि उन ट्यूवेल्स के लिए अब पानी उपलब्ध नहीं है क्योंकि वो जो जल जमीन के अंदर था का स्तर बहुत नीचे चला गया जमीन के अंदर का जो पानी है उसका जो मतलब स्तर है वो बहुत कम हो गया है तो उसकी वजह से अब ट्यूवेल्स भी वहाँ ठीक से काम नहीं कर पाते तो इसका मतलब यह है कि हम प्राकिर्तिक काधनों का सही उपयोग नहीं कर रहा है फिर प्रदूशन के लगतार बढ़ने से जो पेजल के इस्तिति है वो और भी अधिक दैनियाँ हो गई है जो पानी पीने योग्या, पानी पहले ही कम था उसमें भी प्रदूशन के कारण उसकी भी गुर्णवत्ता लगतार कम होती जा रही है पीने योग्य पानी में से भी बहुत कम पानी ऐसा है जिसकी गुणवत्ता अच्छी है अब परियोजना आप कारे कर रहे हैं आपको ये सब आंकड़े कहां से मिलें ये सब परियोजना कारे करने के लिए आपको अख़बारों का पत्रिकाओं का पुस्तकों का गूगल का वा सहयोग लेना हो जैसे खेल खेल में चीज़ें जो भी कुछ हम सीखते हैं बड़ा आनंदायक लगता है ऐसे ही परियोजना को भी हमें खेल का रूप देना चाहिए कैसे जब अकबारों की कत्रन आप लाते हैं मालीजे पेजल की समस्या पर आप परियोजना बना रहे हैं पड़ी हुई है वो चित्र आप चित्का रहे है फिर आप ऐसे चित्र लाजरे हैं जिसमें लोग कतार में खड़े हुए हैं एक घड़ा एक बाल्टी पानी भढ़ने के लिए तो आप समझ सकते हैं कि बाहरेने वाले लोग कितने अधिक परेशान हैं, पानी की कितनी कमी हैं, मीलो दूर चलके औरते जाती हैं, आदमी जाते हैं, तब कहीं एक घड़ा या एक बाल्टी पानी उन्हें मिल पाता है। उसके और भी कारण हैं, जैसे आप देखिए जो पारंपरिक हमारे जल स्रोत थे, तालाब थे, पूवें थे, उन पर अब हमने बिलकुल भी ध्यान देना बंद कर दे, तालाब धीरे-धीरे सूख गए, पूवें का प्रयोग बिलकुल बंद हो गया, तो जो लोगों के उपल कोई भी परयोजना बनाने के लिए देखेंगे कि मूल विशय जो उसका है, उसके वो क्या है, उसकी कमी के क्या कारण है, उसे बचाने के लिए हम क्या-क्या उपाए कर सकते हैं, यानि हमें उनके कारणों पर, उनको दूर करने के समधानों पर, सुझावों पर, उनके आंक उन सब सुरोतों को तलाशना होगा और जब हम अकबार पढ़ते हैं किसी समस्या से संबंदित परियोजना बनाने के लिए या कत्रन लाते हैं अकबार की कटिंग लेते हैं तो उसके वजह से आपने अकबार भी देखा फिर आपकी जब आपने देखा कि इतने लोग पानी को लेकर परेशान हैं और आप तो एक मज़े की जिन्दगी जीर हैं तो आपके मन में यह इच्छा होती है आपको अंदर से तकलीफ होती है कि हमें पानी का दुरूपियोग नहीं करना चाहिए हिंदुस्तान में करोडों लोग ऐसे हैं जिनको पीने का पानी नहीं मिलता और ह आप लोगों से अब परियोजना बनाने के माध्यम से आप एक दूसरे से जोड़ रहे हैं एक दूसरे की समस्याओं के प्रती आपके मन में समान भूती पैदा हो रहे हैं इस्तिती में अगर आप हो तो आपको कैसा लगा है आपको अकबार अच्छा लगने लगा है पहले आप अकबार आप पढ़ते नहीं थे लेकिन अब आप अकबार पढ़ना चाहते हैं देखना चाहते हैं क्योंकि आपको लगता है अरे अकबार में खाली ऐसे ही खबरे नहीं होती ये हमें देश-विदेश के इतने समचारों से इतनी समस्याओं से अवगत कराता है और ये जब आप परियोजना बना रहे हैं तो ये एक बहुत बड़ा प्रमान है आपके पास अपनी समस्या को सही तरीके से प्रदर्शित करने के लिए आप पुस्तकाले में जाते हैं पुस्तकों से अध्यान करते हैं आपके किसी मित्र को उसकी जानकारी है उससे जानकारी लेते है आप अपने अध्यापक से पूछते हैं, आप किसी विशेशग्य से पूछते हैं, तो परियोजना बनाने के लिए आप को अनेक स्रोतों को टटोलना पड़ता है। और जैसे जैसे ये स्रोतों को आप टटोलते हैं, आपका ग्यान लगातार बढ़ता जाता है, और सिक्षा के प्रती आपकी रुची बढ़ने लगती है, फिर जो मज़ा आपको खेल खेलने में आता है, जो मज़ा आपको पॉमिक पढ़ने में आता है, जो मज़ा आपको कहान का वेशय बन गया आपकी जो अंदर की ज्ञान पिपासा है वो उसके माध्यम से शान्त हो रही है आपके मन में नई से नई जानकारी प्राप्त करने की इच्छा बल्वती हो रही है परियोजना लेखन के बड़े ही फाइदे आपकी जो भाषा है वो सम्रिद्ध होती चली जाती आप देखते हैं कि आप तो बहुत अच्छा लेख सकते हैं आप तो सीधी सरल भाषा में बहुत अच्छी अच्छी बातें बता सकते हैं आपने देखा अकबार की भाषा अलग थी पुस्तक की भाषा अलग थी बोलने वाला अपनी भाशा में कुछ और कह रहा है फिर आप देखते हैं कि आपने देखा गुजरात में महराश में पानी की जादा कमी है वहां के लोग अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करें अपने तरीके से तो दूसरी भाशाओं के प्रती भी आपके मन में जिग्यासा उत्पन होती है समान उत्पन होता है तो आपका जो मन है आपकी जो विचारधारा है वो लगातार विक्सित हो रहे आपके अग्यान लगातार बढ़ रहा आप एक योजना बध तरीके से सोचने लगे आपका दृष्टी कोन बदल जाता अभी तक अब भावुक होकर सोचते थे पर आपने परियोजना लेखन क्या सीखा आप चीजों के प्रती बड़े ही योजना बध तरीके से देखने लगेंगे आपके दृष्टी कोन बहुत तार्किक हो जाता तर्क-संगत तरीके से आप बात करते हैं आप चीजों की गहराई में जाने लगते हैं आप समस्या के मूल पर विचार करते हैं कि ये समस्या कहां से उत्पन होई कौन-कौन सी चीजें थी जिनोंने इसे बढ़ावा दिया कौन-कौन से तरीके हम अपना सकते हैं जिससे इसको शुरू से ही समाप्त कर सके हैं कैसे हमें अन्य स्रोतों की सहायता लेनी है पेजल की समस्या आपकी हमारी सब की समस्या है लेकन इसमें हमें अनेक संस्थाओं की सहायता भी जाए नदियों से हमें प्रदूशन समाप्त करना है हमें जल स्रोतों को बढ़ाना है या जहां पर तालाब सूख गए हैं पूए नहीं हैं नलों की वेवस्ता नहीं है तो वहां हमें सरकारी संस्थाओं की सहायता की अवश्यक्ता है तो आप देखते हैं कि एक समस्या के समधान के लिए आपको कितने लोगों से संपर्ट करना पड़ता है तो परियोजना लेखन एक योजना बद तरीके से समस्याओं पर बड़ी गहरी तरीके से विचार करने काम हमें सिखाता है यानि परियोजना लेखन ने हमें एक बेहतर नागरिक बनाया, एक बेहतर इनसान बनाया, एक बेहतर विध्यार्थी हमें बनाया और इस लेखन के माध्यम से हमने ना केवल परियोजना लेखन सीखा अपितु बहुत सारे गोण इसके माध्यम से हमने प्राप्त कहले तो विद्यार्थियों मैं ऐसा समझती हूँ कि आपने इस पाट के माध्यम से परियोजना लेखन के बारे में लाबदायक जानकारी प्रा बलकि उत्साहा पूर्वक उसमें भाग लेकर उसे अच्छा और बेहतर बनाएं धन्यवाद